सब करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल इंटीग्रेटीव लर्निंग पे जहां हमारी सोच आप सबों तक बहतेरीन एजुकेशन को पहुंचाने की होती है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इलेक्ट्रेस्टाटिक सीरीज की सुरुवात मैंने कुछ दिन पहले ही कर दी थी आज इस वीडियो में हम खुर म सलोके ऊपर बात करें स्वाम्सलाव में बहुत सारी चीजेतारी जाकिश करने और इन उनक्तली में टिश्कस और देख है टो चलिए विना किसी डेई के कुछ लोग को शुरू करते हैं करदे देखते हैं कुलंजला को तो कुलंब ने जब क्या था को दकते हैं को द suasफाल फिजिए को न्हों आप चार्ज को ने करें तो अगर यह जो है वह बहुत बड़ा हो आर से समय में आ रहा है तभी पॉइंट चार्ज इसको कंसिदर करें गए और इस पहारики पोईंटच चार्जियों खुलांब स्टेट्मेंट के लिए अपनी केबल होता है, अब ये दो statement तो clear हो गैं, थर्ड स्टीटमेंट इसका एक्सप्रेशन आता है कुलंब लॉख क्या स्टेट करता है कि अगर दो स्पेर कंडिशन यह होनी चाहिए कि दोनों स्पेर दोनों पॉइंट चार्जे एक लाइन नोनी चाहिए और जो force act होगा वो इसी लाइन पे अट होगा तो force का डायक्शन या तो ये होगा या फिक ये होगा इसके उपार भी बात करेंगे पहले देखते इसका expression क्या है तो कुलंशलो ने जो expression दिया था वो ये था कि force जो है वो directly directly proportional to magnitude of charges इसके बीच to force एक वीर आप कर रहा हो जो एक लाइं मे saline सपरेटड, नो इन दोनों को कमबाइन करोंगा तो एक expression मिलेगा F is directly proportional to q1 q2 and inversely proportional to d square अब ये proportional proportionality हटेगा तो एक constant आएगा equality के साथ जिसे हम k कहते हैं तो यहां से कुलम्स law का जो expression है force का वह यही है force between the points are separated by distance r is equal to k q1 q2 upon d square और जो third statement मैंने third line पे सारी चीजे लिखी है वह यही लिखी है चलिए आप बात करते है force के sign के उपर force किस direction में रहेगा repulsive attractive कब होगा तो अगर दो point charges रखे हुए हैं दोनों का sign सेम है तो force repulsive होता है तो अगर मैं force q1 पे बात करू q2 के वज़ा से मतलब force of 1 due to 2 तो इसका direction इधर हो जाएगा इस direction में इसका direction होगा और अगर force of 2 due to 1 बात करू यह vector representation इसको ऐसे represent करते हैं मतलब a pop अगर force 2 second charge पर लग रहा है आप वर्स के कारण तो ऐसे लिखते हैं तो इसका direction इधर हो जाएगा तो force इसका मतलब repulsive होगा जब charge sign सेम हो अगर sign different है q1 और q2 माइनस अगर दोनों का sign different है और दोनों के बीच में force act कर रहा है तो इस बार force attractive होगा तो force का direction इधर हो जाएगा इसी तरह f21 का direction भी इधर हो जाएगा मतलब force repulsive होगा कब जब sign सेम हो और force attractive कब होगा जब sign different हो अब इसके बाद बात करते हैं k के उपर जो constant हमारे पास आया था force के expression में के q1 q2 upon r square में तो के का value experimentally find करने पे 9 into 10 to the power 9 magnitude आता है इसका और इसका अगर unit की बात करें तो unit याद रखने की भी जुरूरत नहीं है अगर logics हम देखे तो इसी expressions इसको find कर सकते हैं पोर्स का आपको इसा unit अगर पता है Newton होता है इसी तरह आर का होता है distance का meter होता है तो i square का meter square हो जाएगा और charge का कुलंब होता है मतलब दो charge है तो कुलंब square हो जाएगा यहां से के का unit क्या आजाएगा Newton meter square upon कुलंब square अब फोर्स को एक और तरीके से लिखा जा सकता है मतलब के को वन भाई फोर पाई एक्सलार नॉट हम लिखते हैं कि इसके इक्वाल होता है एक्सलार नॉट जो होता है उसको permittivity of free space बोलते हैं permittivity of free space ऐसा क्यों बोलते हैं क्योंकि जो चार्जेज अभी तक हमने जो भी पढ़ा है जो भी चार्जेज के एक्स्पेशन पढ़े हैं वो free space में है यानि vacuum में है अगर medium में रखते हैं तो चार्ज का एक्स्पेशन चार्ज का जो एक्स्पेशन होगा थोड़ी देर में उसके उपर बात करेंगे तो एप्सलार नॉट को permittivity of free space बोलते हैं इसका जो value होता है around 8.85 into 10 to the power minus 12 के equal होता है और unit इसके इसके इन वासली है के के ये एप्सलार नॉट इसका reverse हो जाएगा मतलब ये रेसिप्रोकल इसका c square upon newton meter square एप्सलार नॉट का यहां से ये unit आ गया अब बात करते हैं फोसे जलनक मतलब अगर किसी मीडिया में चार्जे रखे हुए हैं तो उन पर फोस का expression क्या होगा अब तक जो भी expression पढ़ा हमने वह तभी अपनी केबल है जब charges vacuum में रखे हुए हो तो आए देखते हैं तो अगर force in vacuum एपि मैं हूं तो force in medium एपिडास जो होगा वह एपि से छोटा होगा 1 by epsilon r multiple मतलब epsilon r times e-p-e-p से छोटा होगा तो epsilon r क्या है epsilon r dimensionless constant है जो की depend करता है medium पे और medium इसे डाइलेक्टिक constant of the medium बोलते हैं तो यहां से डाइलेक्टिक constant of the medium मतलब epsilon r का definition क्या आजाएगा यही बात यहां पर मैंने लिखती है डाइलेक्टिक constant it is the ratio of force between two charges kept in a medium to that kept in a vacuum to that kept in a medium at the same separation मतलब vacuum में जो force लग रहा है और medium में जो force लग रहा है दोनों का ratio जो होगा वही डाइलेक्टिक constant होगा तो यहां से एपिडस के expression क्या आजाएगा एपिडस आजाएगा one by four by epsilon not epsilon r q1 q2 upon r square यही आएगा इसको हम epsilon के को लिपके और epsilon को permittivity of medium बोलते हैं पर्मिटिविक्पर मीडियम जिस तरह एप्स internacional not ौट कर्मिटिविक्टिया प्री आप्री स्पेस होता है या पर्मीटिविक्टि विट्यम बोसकते हैं उस्हां आप एप्सेलों जो होता है वो वो या तो 1 होगा या तो бол different in one बताई वन कब होगा वन तभी होगा जब मेडियम वैक्यूम हो बाकी अधर मेडियम अगर हो तो ग्रेटर देट वन होगा अपसलन नार का वैल्यू अब देखते हैं वेक्टर फॉर्म में कुलंस लॉक एक्स्प्रेशन को अब तक जो भी चीजे थी वह सकेलर फॉर्म में थी सदी घड़ी णंण्यक्तलब इसका पॉइस अब इन दोनों के भीज वी डिस्टेंस यह रवन तो इसका दिस्टेंस कितना हो जाएगा final minus initial मतलब r2 minus r1 का mod vector of r2 minus r1 का mod तो यहां से एक क्या आजाएगा vector r2 minus r1 का mod का square और इसका direction इसका direction कितना होगा unit vector of r2 minus r1 इसका unit vector अब इसका unit vector तो इसको हम r2 minus r1 को ऐसे भी लिखते है r2 minus r1 को लिखते है r21 तो इसके जगाप पर यह एक्स्प्रेशन भी यूज कर सकते हैं तो unit vector को जब मैं लिखूंगा magnitude upon direction upon magnitude के form में unit vector को कैसे लिखते हैं अगर unit vector है कोई a unit vector है a का unit vector है तो a को कैसे लिखते हैं डाइक vector a upon magnitude of a इसी तरह इसका भी लिखेंगे unit vector r2 minus r1 को कैसे लिख सकते हैं vector of r2 minus r1 upon magnitude of r2 minus r1 तो यहां से expression कितना हो जागा force का k q1 q2 upon r2 minus r1 by r2 minus r1 का के mod का q तो यह हो गया vector form का expression column log का इसी तरह अगर यह क्या हो गया f21 का expression हो गया इसी तरह f12 का find करेंगे f12 का find करेंगे force on one due to two मतलब f12 का अगर find करेंगे तो यहां पर बाकी सारी चीज़े सेम रहने वाली है बस वेक्टर में अंतर आएगा तो वेक्टर इस बार क्या होगा r1 minus r2 क्योंकि force of one due to two निकाल रहा है तो यहां पर बस चेंज आए बाकी सारी चीज़े सेम रहेंगी मतलब इलेक्टर स्टैट में भी जो forces होती है वो action reaction pair बनाते हैं यहां से यह बात देख लिया रहें मुल्टिपल चार्जे अगर ले ले दो चांट प्रेजन्ट और उस सिस्टम में अगर थर्ड चार्ज भी हो तो इन दोनों के बीच का जो force है इन दोनों के बीच का जो force है वह इस चार्ज की वज़से इस पर कोई effect नहीं आएगा इसको अगर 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 बोलू तो इस चा 別 है और बोस अगर ले लूं एाज टू ए फ Whoo आफ outta ऐब ठ्रीर नहीं नहीं को और फफ़ाइब इसको तो इस पर जो एफनेट ओगा एफनेट वोसारे individual मतलब एफ नेड जो होगा किसी सिस्टम में इस चार्ज परेफ निकाले तो जितने चार्जज की वाई से पोर्स होगा उन फोर्सेज का वेक्टर फॉर्म का इंडिविज्वाली.. कि अगर सेकेंड है इसको हटा देते हैं सिस्टम से ये नहीं होता है तो नहीं होगा इस एक्स्पेशन में तो बाकी सारे फोर्सेंट पर थोड़ी पढ़ने वाला तो इस वीडियो में बस यहीं तक इस वीडियो में हमने बात की कुलम्स लौ के उपर हमने देखा कुलम्स लौ का वेक्टर फॉम हमने देखा कि अगर पार्टिकल्स को या फिर चार्जेज को अगर हम किसी मीडियम में रखते हैं तो फोस पे क्या असार पड़ता है डाइलेक्टिक कॉंसेंट अफ देखा और इन सारे टॉपिक्स के ऊपर बहुत सारे कोश्चन बनते हैं तो उसकी उन सारे कोश्चन को मैं डिसकास करूंगा इस मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आयोगी और आपके लिए अगर यह वीडियो हिल्पुल रही हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी साथ हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेश करना नह भूले ताकि आगे आने पारे दिनों में एडुकेशन से एलेटेड वीडियो आपको इस चैनल के तुरू मिलती रहा है तब तक के लिए stay safe and stay healthy इस वर सिच्वेशन को हमें साथ मिलकर पार करना है और सब जो भी सोसेज के वीडियम से होनी चाहिए कुछ भी कर रहा है कुछ भी फॉलो कर रहे हैं कोई कुछ बोलता है कोई कुछ बोलता है वह सारी वह सारी बातों पर ध्यान देने की कोई जुरूत नहीं है तब तक के लिए stay safe and stay healthy और पढ़ाई करते रहें थांक्यू वेरी मच्छ